अज़ आप लगो के लिए लेकर आचुकी हूँ एक कलेक्टिव रीडिंग जिसका टॉपिक रहने वाला है कि अज़ पूरा दिन वो आपके बारे में क्या सोच रहते हैं अज सारा दिन आपके परसन के एनरजी, फीलिंग, थॉट्स क्या रहे हैं हम यह जानेंगे रीडिंग जनरल है, कलेक्टिव है, हो सकता है कि आपकी सिचुएशन के साथ आक्यूरेटली रेजोनेट करें हो सकता है सिर्फ कुछ परसन रेजोनेट करें तो ओपन माइड़ होकर सुनिएगा और जबरदस्ती अपने आपको रीडिंग में फिट इन करने की कोशिश मत कीजिएगा जतना आपके साथ रेजोनेट होता है उतना ही एक्सेप्ट कीजिए एंड लीब दरेस्ट ओके ये रीडिंग सभी जोडियक साइंस के लिए है हर उम्र के वेक्ति के लिए है टाइमलेस है आप जब भी इस वीडियो को देख रहे है यह है आपके साथ अभी रेजोनेट करेगा फिर चाहें आप इस वीडियो तक कितने भी समय बात कि उना पहुंचे हूँ ओकी चलिए आए देखते हैं क्या आप सारा दिन उनकी फीलिंग उनकी अनरजी आपके लिए क्या रही है सबसे पहला कार्ड ही स्ट्रेंथ का है देन वी हाव नाइन अफ कॉप्स देन वी हाव देन मून कार्ड नाइन अफ वांस तो आप सारा दिन आपके पर्सन कैसा फील कर रहे थे देखे सबसे पहले यहां पर मुझे ऐसा लगता है कि आपके पर्सन जो है व्यूर्स ऐसा लगता है कि जैसे आप उनके लिए उनका एक desire हो या उनकी एक ऐसी इच्छा हो जो भी तक पूरी नहीं होई है या आपको पा लेना उनके लिए बड़ा achievement है उनकी लायफ में एक high level satisfaction है आपका होना या आपको पा लेना एसा लगता है कि यह तोड़ा सी सुंड्म कर सकते हैं, थोड़ा अणटिट्यूट का प्रॉब्लम इनके साथ हो सकता है, यह तोड़ा सा फिर अथ हैं, बस तोड़ा सपने रहते हैं, इंपनी इमेज़ को लेकर काफी प्रोटेक्टिव मरगते हैंsels तो ऐसा लगता है कि जैसे थोड़ा attitude भी हो सकता है इन्हें इस बात का कि मुझ में कुछ बात है और यह नू मैं कुछ हटके हूं कुछ unique हूं और मैं जो चाहूं वो मैं पा सकती हूं यह पा सकता हूं और यह नू जो मुझे चाहिए था मैंने पा ही लिया है तो इस तरह से ego स्टबन निचर भी हो सकता है कि थोड़े जिदी है इगोस्टिक है इस टाइप की चीज यहां हो सकते हैं ठीक हाँ मुझे यहां पर ऐसा भी लगता है वीवोर्स की कहीना कहीन आज साड़ा दिन यह ऐसा प्रिटेंड तो कर रहे थे एंड तो अब करते हैं आप्टेंड ढूआपे और प्रिटैंड करते हैं आपने अपनी इमेज आ यही को भी मेंटेंड करते रहते प्रिटेंड करते रहते हैं I don't care मुझे तो किसी की वियाद नहीं आ रही है किसी से फरक में पढ़ रहा है या मैं जादा किसी के लिए नहीं सोचती हूं या नहीं सोचता हूं तो ऐसा प्रिटेंड कर रहे हैं आज के बिन भी अपने फ्रेंड्स के साथ फैमिली के साथ कलीक् एसा प्रिटेंड कर रहे हैं I am fine and I am you know sitting on my position I am not going anywhere या मैं किसी के पीछे या किसी के लिए तडपना या किसी के पीछे भागना या you know किसी को जादा पैमपर करना मैं इस चीज में नहीं हूं और मैं तो सिर्फ और सिर्फ अपनी लाइफ में खुश हूं या you know I am very you know self-centered इस आप का कुछ शो कर रहे हैं जब कि अंदर से ही काफी जादा emotional और sad feel कर रहे हैं और यह जो emotional feel करना है या sad feel करना है यह इनका दिन ढहलते ढहलते जादा हुआ है जैसे सुभा सुभा अच्छे से act किया अच्छे से pretend कि मुझे के फरक ने पड़ रहा है फिर दो पहर होते होते थोड़ा बहुत उनके acting में कमी आने लगी दिखने लगा behavior में कि किसी बात से तो upset है किसी बात से तो stress है फिर शाम होते होते दिन ढलते ढलते इनके behavior में visible हो गई चीज़ें कि सच में इनका mood off है तो चाहे उन्होंने pretend कितना भी किया हो दिखावा कितना भी किया हो शो कितना लेकिन at the end of the day जो reality है वो कही न कहीं reflect होती है behavior में expressions में तो इनके भी भाव में हाव भाव यानी body language में facial expressions में दिखने लगा कि इनका जो mind है mood है थोड़ा अपसेट है तो इसीने में कह रही हूं कि यह अंदर से बहुत दुखी थे और दुखी से मतलब ऐसा नहीं है कि सिफ र वो कि तो mood off हो रहा था लेकिन क्योंकि they have certain kind of image इस वज़े से वो दूसरों को जादा शेयर भी नहीं कर सकते अपने बारे में एक जो वेक्ति होता है जो चार लगों के बीच अपनी एक ही तरह की image बना के रखता है फिर वो उनसे अपना वल्लरेबल साइड शेयर नहीं कर पाता या उनके साथ अपना वल्लरेबल साइड शो नहीं कर सकता क्यों क्योंकि उसने खुदी अपने आपको एक rough, tough, careless, carefree, egoistic person दिखाया है अब वो कैसे अपनी वल्लरेबल, emotional साइड दिखाया है तो ऐसा लगता है पूरे दिन इस तरह का इस और डुआलिटी में जिये, behave कुच किया, feel कुच किया और उस डुआलिटी में जो नकी genuine जो उनको बुरा लग रहा था असली में और reality में जो उनको बुरा लग रहा था उस बारे में वो किसी को share नहीं कर पाए मुझे सो, ऑक जो मुझे ho युशो, वह किसी को श्ये नहीं नहीं से कर पाए यहाँ पर एसा भी लग रहा है वीवर्ष कि किसी को श्ये नहीं कर पाए है और वैसे भी जेनरेली भी इनकी जो इमोशनzier और इनके दिल में जो desires हैं, या ifquake आपको पा लेन ईनके लिए मैनने कहा कि Аपको पाले ना उनके लिए बड़ा अचीवमेंट है इनके लिए यह इक success आपको पा लेना लेकिन इस तरः का दिखा सकते हैं इस तरह आप मेरे लिए बहुत वैल्वेबल हो या आपको पा लेना मेरे लिए सक्सेस है या आप ही मेरे लाइफ के डिजायर हो विश हो ऐसा शोव नहीं कर सकते हैं हुम लेक में हाफ सम वाटर अजय पुदिए तो अशोव नहीं कर सकते हैं इप डाउन स्ट्रेस में हैं अपनी फीलिंग्स कभी भी कर दें हैं हाइड करके रखते हैं अजा लगते आथ सारा दिन भी उन्होंने सब कुछ पुछ हाइड करके रखा ना कुछ आपको बताया ना किसी और को बताया क्योंकि यहाँ पर hidden emotions बहुत जादा है मैं कहूंगी बहुत जादा hidden emotions है और इस इंसान ने duality में जीते जीते अपने आपको भी बहुत परिशान किया है अगर आप दो तरह का जीवन जी रहे हो तो इससे किसको परिशानी हो रही है इनको ही हो रही है तो इनको उस वज़े से काफ़ी घुटन, suffocation या बार-बार irritate होना या mood off होना इनके साथ बार-बार होता है आज भी इनके साथ ऐसा हुआ होगा कि कई बार छोटी-छोटी बातों पर इनका mood off हुआ है और यह शेयर भी नहीं कर पाई लोगों से कि असली वज़ह क्या है क्यों यह irritated है, annoyed है, क्या बात है मुझे असा लगता है कि इस इनसान के अंदर अपनी reality को accept करने की हिमत नहीं है there is lack of courage, lack of strength to accept the reality अब किसी से प्यार है तो है किसी को पाने के इच्छा है तो है कोई बहुत special है, valuable है हमारे लिए, है तो है लेकिन, यह क्या है, कि अपनी image की मैं, अपनी life में special हूं मेरे लिए यह इना कि मेरी एक image है कि मैं किसी को, you know, जदा किसी को impress करने के लिए जदा किसी को chase करने के लिए नहीं जाता हूं नहीं जाती हूं तो इस तरह की जो इमेज है उसे प्रोटेक्ट करते रहना बस उसे मेंटेन करते रहना कि हाई लोग क्या सोचेंगे वो क्या सोचेंगे कि यह तो बड़ा कहता था कि यह किसी के पीछे नहीं भागता यह तो बहुत कहती थी कि मैं किसी को जा प्रोण से स्पोयल होगी मेरे बार में किस तरह से गोसिप होगी इस बात को सोच कर ही डर जाना तो वही हम कहरे हैं कि इनके अंदर वह हिम्मत ही नहीं है जो courage होना चाहिए एपने प्यार को एक्षेप्ट करने के लिए या प्यार ही छोड़िये प्रियालिटी जो है आपकी कि आप आप एमोशनल यासा फिल करते हैं यह रियालिटी है आपकी लेकिन उसको accept ना कर पाना उसे deny करकि कोच और प्रेटेंड करते रहना यह जो है कही न कही दर्शाता है कि इनसान के अंदर इतनी हिम्मत नहीं है कि वो सच्चाई को accept करे, उसी को reveal करे और उसी को experience करे वो उसके अंदर इतनी strength नहीं है और अगर जादा problem हो जाती है इन सब चीजों में deal करने में तो इनसान फ्रस्टेट होता है गुसा करता है इस इनसान को गुसा करने के आदत है आज भी नहीं होने मैंने कहा ना चूटी चूटी बातों पे गुसा हुए फ्रस्टेट हुए इर तो इस वज़े से आज गुसा भी बहुत आया होगा चूटी चूटी बातों पे और क्योंकि अंदर हमत नहीं है चीजों को एक्सेप्ट करने कि तो फिर दूसरे चीजों पर गुसा निकालना जैसे कोई बल्वान इंसान किसी कमजोर इंसान पर गुसा निकाले ठीक है और वह गुसा निकालता है जब तो वह एक किसी बात का गुसा निकालता है किसी बल्वान इंसान को किसी ने डाट दिया ऑफिस एक इसके भुसे में रही से कहसा है कि उसका कोई लॉस हो गया वह इरिटेट हो रहा है तो वह अपने से बल्वान पर applies to people idka कर ने तो इसके साहत वह पता है कि भुधाहसा नहीं कर दोकी इनोगेषा कि अबुधा करें तो Evangy Warehouse जाता है। जञे भूब रहे हमारे गरेहां बरेहते हैं वुन को कि अपने भुषान उनकते हैं कि खुषाकते हैं अपने बक्चों झाहएं लगते हैं या अपने घरवालों से जगडा करने लगते हैं इसमें क्या है पता लगता है कि वहाँ अपना गुस्सा नहीं निकाल सेते हैं क्योंकि वहाँ पर पावर इशु है तो इतने स्ट्रॉंग नहीं कि इतने बढ़ चड़ के बोल सको लेकिन घर में आपको पता है कि लोग थोड़े से आप से वीक हैं तो आप कह देते हैं जैसे आपको पता होता है कि आप से स्ट्रॉंग है कोई तो आप नहीं मोलते हैं आप सब समझदार हैं यहाँ पर भी ऐसा लगता है कि इन्होंने गुस्सा निकाला है और वो गुस्सा इस बात का निगाला है कि बहुत कुछ एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हैं बहुत कुछ यह शो नहीं कर पा रहे हैं और एक्सेप्ट भी नहीं कर पा रहे हैं जबकि अंतर मन से इनकी अच्छा है आज भी यह थी कि यह आपको प्राप्त करें क्योंकि सब करवा है यह मुझे लेकिन कहीन यह जो इसान है, यह मुझे मिलता तो है। लेकिनлом अगरे यह मुझे असलम धे शान किसी जिद आइर कैसे energ Rstorm आपकते पीयार में हरो समय कुवनकि फ्ले कार लेकिन लेकिन आजके एनरजी जगती है कि जिद है कि वो चाहते है आप उनके पास, वो चाहते है आप उनको अपरोच करो, आप उनको ट्रीट करो उनको अच्छे से या आप उनके लिए आक्शन स्लो, स्टेप स्लो, इस तरह की एक्सपेक्टेशन है उनकी कि आप उन्हें स्पेशल फिल करई तो उनको आप चाहिए तो सही लेकिन ऐसे नहीं कि वह आपको चेस करें तो इस तरह से लेकिन एइसा नहीं है कोई फ्याइन नहीं है कोई थे अच्छ काूछ क Plus NAKEZ था कर दो आज के झा apoyo आज हो इस एक जब कुछ Lenlung करते जो हो एक्ट्रीट मेन करते हो de ज़ा हो तो वह एब। αीशा है कि परेशान हो जाते हुए क्यों कि उन्हेंज थैंगा वह तरफ पसंद है प्या क्या इरिटेट होते हैं उनको लगता है शायद वह आपको नहीं पा सकेंगे तो उनकी तरह से जिद पूरी नहीं होती है तो तकलीफ होती है तो स्ट्रेंथ की भी कमी है और कहीं नहीं आप हो इतने इंजलिक वीवर्स या पॉजिटिव हो या अंदर बाहर आप जैसे हो सीम आपक इस लगता है वीवर्स क्योंकि आपके अंदर जो प्यॉरिटी है जिस वज़े से आप अंदर से जैसे हो वैसे ही भाहर रफलेक्ट करते हो परसिनलिटी में उस वज़े से आपका पता लगता है कि और कि अपना क्लीन है लेंस्ट जो इनसान जूट नहीं बोल रहा है बार 1 पॉज़े आप क्योंकि वो जूट ने ढूटरा है तो यहाँ पर उनको आपकी वाइब बहुत एंजलिक लगती है और आज भी उन्हें ऐसा ही महसूस हुआ कि जैसे आपकी वाइब बहुत एंजलिक है आप एक एंजल का जैसे औरा होता है ऐसा ही आपका औरा उनको महसूस होता है और आज भी ऐसा ही उनको फिल हुआ कि आप उनको लगते है कि आप कितने सिंपल हो किती सरलता से जी रहे हो कि इस simplicity से अपनी life में actions ले रहे हो, life को जी रहे हो, लेकिन इनकी life में वो simplicity नहीं है, तो वो कहां से होगी, क्योंकि इन्हों ने खुदी अपनी life को काफी complex बनाया है, यहाँ पर ऐसा लगता है viewers कि वो आपका दिल जीतना चाहते हैं, आपको पाना चाहते हैं, आपका दिल जीतना चाहते हैं, लेकिन खुद से कोई action नहीं ले रहे हैं, यहाँ पर यह इनसान दोनों हाथ फोल्ड करके बैठा है, जैसे कोई राजा है, यह कहीं उठकर नहीं जाएगा, सब इसके पास आएंगे, यहाँ पर यह इनसान खड़ा है, हाथ पर हाथ रखके बस, और देख रहा है, बस कुछ कर नहीं रहा है, जस्टैंडिंग हैर, तो ऐसा लगता है कि कुछ करना नहीं है, कुछ करना नहीं है, बस जीत हासल करनी है, पाना तो है आपको, लेकिन इतनी स्ट्रेंथ भी नहीं महसूस हो रही है, और क्यों? क्योंकि अपने एमोशन, अपनी रियालिटी, अपनी फीलिंग्स, सब कुछ हेडिन है, अपना पेन, everything is hidden here, nothing is revealed, तो सब कुछ छुपा छुपा है, उसी वज़े से ऐसा है, देखिए, अपनी रिडिंग्स, अभी जोडियक साइंस के लिए है, फिर भी कहूंगी, फायर साइन और वोटर साइन काफी प्रॉविनेंट है, फायर एंड वाटर, ओके, या, आज भी आपको स्टॉक किया है, अज़ आफ नज़र आता है, और कुछ लुगों के लिए हो सकता है, लॉंग दिस्टेंस कनेक्शन है, ये, ओकी, सो इस वोस दे रीडिंग्, चले मिलते है, अदली रीडिंग में तब तक के लिए, बबाया फामिली,